नमस्कार। इडली खाल तो सबके बहुत ज़्यादा पसंद होला, हमके तो इडली खाल बहुत ही पसंद है, इसीलिए हम हमेशा घर पे इडली बनावत रहिला। लेकिन दिक्कत ई है कि जब इडली गर्म रहेले तब तो सबके बहुत ज़्यादा पसंद आवेले, लेकिन जैसे ही इडली ठंडी हो जाले ओके खाल के वो उतना ना पसंद करत। लेकिन यदि इस तरह से आप एक बार इडली का नाश्ता बना ले तो आपके गर्म इडली से ज़्यादा एक स्वाद पसंद आई। हमके तो बहुत ज़्यादा पसंद आला, इसीलिए हम आप लोगन के साथ एक रेसिपी शेयर करे जाते हैं। और ई नाश्ता बनावे में बिल्कुल भी झंझट ना है, ज़्यादा तामझाम ना है, बस आपके पास बनल इडली तैयार रहे के चाहिए। तो यदि आपके इडली बनावे का रेसिपी ना पता है तो हमारे चैनल पर इडली बनावे का रेसिपी है, वहाँ पर आप जाके देख सकीला। तो यहाँ पर तैयार इडली पहले से हमार रहा है, ये ठंडी हो गई है, एक ही बस दो भाग में हम काट ले ले हैं। आपको मन करे तो और छोटा छोटा भाग में भी आप एक काट सकीला। और कढ़ाई में थोड़ा सा रिफाइन तेल गरम कर लेवे के, ज़्यादा ना, बस एक चम्मच डेढ़ चम्मच आप रिफाइन तेल गरम कर ले, उतना काफ़ी है। जब तेल अच्छा गर्म हो जाए तो इसी गरम तेल में एक एक करके इडली के फैला देवे के है। आँच के यहाँ पर मध्यम रखे के और कुछ भी डाले का आवश्यकता ना है, किसी भी तड़का का आवश्यकता ना है। बिना तड़का का ही इडली इतना स्वादिष्ट भइल है, हमके बहुत ज़्यादा पसंद आई है, इसीलिए हम आप लोगन के साथ एक रेसिपी शेयर करत हैं। बिल्कुल भी ताम झाप ना है, एकदम आसानी से बन जाला। तो बस एक ही नीचे से सुनहरा होके तक सेके देवे के है। तो 10 मिनट तक यदि आप इस तरह से मध्यम आंच पर एक सेकब तो नीचे से एकदम अच्छी सुनहरी हो जाए। और जब नीचे से अच्छी सुनहरी हो जाए तो एक एक बार पलट के ऊपर से भी सुनहरा कर लेवे के है। तो यहाँ पर देखिए एक इडली अच्छी तरह से सुनहरी हो गई है और बाकी के भी पलट के इसी तरह से सुनहरा कर लेवे के। तो ये थोड़ा उस तरफ का है, उनमें आँच कम लगल है और जहाँ आँच ज़्यादा अच्छी लगल है वहाँ पर देखिए इडली कितना अच्छी तरह से सुनहरी भइल है। तो एक तरफ दस मिनट और एक तरफ दस मिनट आप सेक ले तो पंद्रह से बीस मिनट के अंदर आपका इडली का नाश्ता एकदम बन के तैयार हो जाई। और खाए में इतना स्वादिष्ट लगल हमके कि लगभग लगत रहा कि जैसे मसाला डोसा का कुरकुरा स्वाद रहेला वैसन बन के तैयार भल रहा। तो अब ये इडली के सांभर और चटनी के साथ सर्व कर लेवे के। और यदि आपके पास सांभर और चटनी ना है तो तड़का वाली इडली का रेसिपी भी हमारे चैनल पर है, वहाँ पर जाके देख सकीला। उनमें थोड़ा सा तड़का आप लगा दें तो आपके सांभर और इडली का आवश्यकता ना लगी, वैसे भी आप ओके खा सकीला। ये इडली के आप हरी चटनी या फिर किसी सॉस के साथ भी खा सकीला, खाए में काफ़ी स्वादिष्ट भइल ललिया। और यदि कि थोड़ा सा और चटपटा बनावल चाहते हैं तो भुने के समय हल्का सा नमक और लाल मिर्च पाउडर मिला दें तो और भी स्वादिष्ट हो जाए। हमारे बच्चों के तो इतना ज़्यादा पसंद आई कि वो ताज़ी इडली के फिर से इस तरह से भुनवा के खैला। तो आपके घर पे भी कभी इडली बच जाए तो इस तरह से एक बार ज़रूर बना के खाएं। और ये वीडियो आप लोगन के अपनी भाषा भोजपुरी में कैसन लगल नीचे कमेंट करके बतावल बिल्कुल भी ना भूलें। और यदि चैनल पर नया है ऐसे और भी मज़ेदार रेसिपी अपनी भाषा भोजपुरी में देखल चाहते हैं तो Bhojpuri sakhi recipe के सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर कमेंट कर तो बिल्कुल भी ना भूलल करें। तो हम मिलते हैं आप लोगों से फिर अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।